मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने प्रदेश में सभी लोगों को मास्क पहनना अनिवार्य घोषित कर दिया है, चाहे सार्वजनिक स्थल हो या कार्यस्थल, दफ्तर या फिर फील्ड हो। लोगों को थ्री लेयर मास्क या घर पर बना कपड़े का मास्क लगाना अनिवार्य कर दिया गया है, जिसके लिए आपदा और राहत विभाग ने आदेश भी जारी कर दिए हैं। प्रदेश के शिक्षा राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने भी विभाग में इसके निर्देश जारी किए हैं। इसी कड़ी में सरकार और जिला प्रशासन की सहायता के लिए विभिन्न स्कूल्स भी आगे आ रहे हैं। Jaipur के एक निजी स्कूल ने लॉकडाउन के दौरान जिला प्रशासन के जरिए निःशुल्क मास्क वितरण का निर्णय किया है। खास बात यह है कि स्कूल में ही रोजाना 300 से 400 मास्क का निर्माण किया जा रहा है। इसके लिए मास्क बनाने के कार्य में जुटी महिलाओं को भुगतान भी किया जा रहा है। सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क लगाकर बनाए जा रहे मास्क जिला प्रशासन को निःशुल्क उपलब्ध किए जा, कराए जा रहे हैं। स्कूल प्रबंधन का कहना है कि जिला प्रशासन को वे 50 से 60 हजार मास्क देंगे। रोजाना 300 से 400 मास्क दिए जा रहे हैं, जिसके लिए जिला प्रशासन की ही गाड़ी मास्क लेने आती है और वितरण भी Jaipur जिला प्रशासन ही अपने स्तर पर कराता है। सामाजिक सरोकार निभाते हुए यह पहल की गई है।
समाज सेवा जैसे कोरोना का चल रहा है बहुत ज़्यादा, उसके लिए सेफ्टी के तौर पे मास्क बनाना 300 मास्क पर डे बन जाते हैं हमारे पास। और ये जो पूरा सामान है वो आता है सरकार के द्वारा आता है, उनकी गाड़ी आती है वो ले जाती है। पर डे के 300 मास्क जाते हैं। और जो कर्मचारी हैं उनको हमने आठ कर्मचारी हैं, सबको अलग अलग बिठाते हैं, शिफ्ट भी अलग कर रखी है, चार चार घंटे से कर रखा है, उनके द्वारा तैयार होता है।